I can see you looking at me. Yeah, my eyes are open wide. Mm. So you want me to set you free?
मेरे घर में एक बाथरूम है जिसको कि हम जब से यहाँ पर आए हैं तब से यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उसमें थोड़ी सी पानी की प्रॉब्लम है, लेकिन अब वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गई है तो उसे क्लीन करना था। काफ़ी दिनों से वो बंद है और यूज़ में नहीं आ रहा है तो उसमें काफ़ी गंदगी जमा हो गई है, टाइल्स उसकी बहुत गंदी हो रही हैं, तो उसे ही मुझे आज क्लीन करना है और थोड़ा सा उसका मेकओवर करना है। तो क्लीनिंग के मेरी bathroom cleaning की एक डीप क्लीनिंग बास्केट है जो कि आपके साथ पुराने वीडियोस में शेयर भी करी है। इसके जो भी आइटम है और कुछ मैंने डीआईवाई भी बनाए लिक्विड जिनसे कि मैंने बाथरूम को क्लीन किया, वो अभी आप इसी वीडियो में आगे आप देखोगे। आ, तो पहली ज़रूरी चीज़ होती है कि आपको ग्लव्स ज़रूर <laughs> यूज़ करने हैं जब कभी भी बाथरूम क्लीन करना हो। तो देखिए ये है वो बाथरूम, इसमें कुछ पुरानी चीज़ें मैंने हटा दी हैं जो इसमें लग रही थी। और वॉल की जो टाइल्स हैं वो तो बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं है, लेकिन जो टैप्स हैं देखिए उसमें कितनी ज़्यादा गंदगी जमा हो गई है, इनको क्लीन करना है। और इसके साथ साथ जो फ्लोर की टाइल्स हैं वो भी ख़राब हो रही हैं। तो डीप क्लीनिंग शुरू करूंगी, उससे पहले जो भी वॉश बेसिन है उन सब में या जो भी एरिया है सिरेमिक का उन सब पे जो है मुझे लगाना था ब्लू हार्पिक, ताकि कुछ देर तक ये इसमें सेट हो जाए। और एक सेपरेट हार्पिक मैं रखती हूँ टॉयलेट सीट के लिए और बाहर का जो एरिया होता है इसे साफ करने के लिए। तो थोड़ी देर बाद ये अच्छे तरीके से सेट होने के बाद बड़ी आसानी से इसमें से गंदगी साफ हो जाएगी। और अब फ्लोर को साफ करना है तो सबसे पहले डिटर्जेंट से साफ करना है, क्योंकि होता क्या है ना, जो गंदगी जमा रहती है फ्लोर की टाइल्स पे वो किसी भी क्लीनर से साफ नहीं होगी अगर उसके ऊपर मिट्टी जमा होगी। तो डिटर्जेंट से अच्छी तरह से क्लीन कर लिया तो जो धूल थी इसमें से वो निकल गई। और डीप क्लीन करने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और वो है स्लीपर्स का। स्लीपर्स को यूज़ करिए क्योंकि डीप क्लीन के लिए कोई भी आपको नेचुरल प्रोडक्ट नहीं मिलेगा जो बहुत ज़्यादा गंदगी होती है उसके लिए हमें केमिकल का ही कुछ यूज़ करना पड़ेगा। तो चेहरे को अच्छी तरीके से ढक लीजिए, ग्लव्स पहन लीजिए, स्लीपर्स पहन लीजिए और चश्मा भी अगर आप लगाना चाहें तो लगा लीजिए। और डीप क्लीन के लिए टाइल्स के लिए मैं यूज़ करती हूँ ये रॉफ का Tile Cleaner. ये मैंने एक हार्डवेयर की शॉप से लिया था, तो कोई भी आप यूज़ कर लीजिए क्लीनर। और इसको मैं एक स्प्रे बॉटल में रखती हूँ। बनाने का तरीका बहुत आसान है, एक पार्ट लीजिए इस क्लीनर कंसंट्रेट का और इसमें मिला लीजिए करीब 10 से 15 टाइम्स पानी ज़्यादा, यही रेशियो रहेगा वन इस टू फिफ्टीन का। और कुछ ये टूल्स हैं जिनकी मदद से मैं साफ करती हूँ बाथरूम को। और जब कभी भी केमिकल की स्प्रे बॉटल हो तो उसे आगे से बंद करके रखिए, खासकर तब जब बच्चों का घर हो।
और अगर आपके पास आजकल हैंड सैनिटाइज़र की बहुत सारी बॉटल्स खाली पड़ी होंगी, उनका भी यूज़ कर लीजिए और इसे केवल उतना बनाइए जितनी ज़रूरत हो। तो उस सबसे पहले इसे वॉल्स पे लगाइए, वॉल्स पे अच्छी तरीके से घिस दीजिए, बिल्कुल आराम से ये सफाई इससे होती चली जाती है। और फ्लोर पे भी इसको लगा के छोड़ दीजिए कुछ देर के लिए, 10-15 मिनट लगा के छोड़ दीजिए। और उसके बाद जब आप घिसेंगे इसको तो देखेंगे कि जितनी भी गंदगी है टाइल्स की वो बिल्कुल आराम से निकल जाएगी और जो टाइल्स के बीच में भी गंदगी जमा हो गई है वो भी इसमें से निकल जाती है। तो मेरी तो जो ये टाइल्स हैं ये थोड़ी सी ऐसी हैं कि इनमें बहुत गंदगी जमा हो गई है, फिर भी 2-3 बार मुझे इसको रगड़ना पड़ेगा। तो एक अच्छा लिक्विड है, कोई कोलैबोरेशन वगैरह नहीं है। इस वीडियो में कोई भी प्रोडक्ट कोलैबोरेशन या स्पॉन्सर्ड नहीं है, सब वो हैं जो कि मैं ट्राई करती हूँ और पुराने वीडियोस में भी आपने देखे होंगे। तो देखिए पहली बार में काफ़ी सारी गंदगी निकल गई और अब मैं इसका दोबारा एक बार और मैंने इसे अप्लाई किया। और ये ब्रश बड़ी कन्वीनियंट होती है, आप भी इसी तरीके की ब्रशेस का यूज़ करिए। और जो वॉल्स की जो टाइल्स होती हैं उनको पाइप से धोइए, क्योंकि जब आप केमिकल लगे हुए पे डब्बे से पानी डालेंगे तो वो आपके ऊपर आ सकता है। तो वॉल को मैंने क्लीन कर लिया इसी तरीके से पाइप से, और जो लगा रखा था हार्पिक इन चीज़ों पे उससे ये जो है बिल्कुल साफ हो गए हैं, वॉश बेसिन भी और टॉयलेट सीट भी। अब देखिए टैप्स पे कितनी गंदगी जमा हो रखी है, इसमें lime Water के और हार्ड वाटर के जो है स्टेन्स हैं, रस्ट के स्टेन्स हैं। इसके लिए मैं आपको बहुत अच्छा प्रोडक्ट बता रही हूँ और ये भी कोई स्पॉन्सर्ड कोलैबोरेशन वाला कोई वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद यूज़ किया, बहुत अमेजिंग इसके रिजल्ट मुझे मिले। ज़रूर रखिएगा आप इसको अपनी क्लीनिंग बास्केट में। ये है ब्लू ऑक्सी का lime and hard water stain remover. इससे जो रस्ट होती है उसके दाग भी छूट जाते हैं। बहुत ही अच्छा है ये, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। इसे ज़रूर रखिए घर में। बस इसे हल्का सा लगा के रगड़ना है, थोड़े से झाग बनेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं रगड़ना पड़ेगा। एकदम से जो रस्ट के देखिए दाग हैं या हार्ड वाटर के जो जिद्दी जिसे दाग कहते हैं वो लग जाते हैं, जो कि बिल्कुल साफ नहीं होते हैं टैप्स पे से, उनको ये बहुत आराम से हटा देता है। और आजकल तो आ, मतलब बाथरूम में तो ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है कि हार्ड वाटर के स्टेन्स जम जाते हैं। और बिल्कुल इसी तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने इसको लगाया, यहाँ साबुन वगैरह रखते हैं और इसको भी रगड़ा और देखिए ये कितनी चमक गई।
Tell me everything about you. Yeah. Cause I really wanna know. You can ride with me forever.
इस प्रोडक्ट को ज़रूर आप अपनी क्लीनिंग बास्केट में रखिएगा और ये काफ़ी काम आएगा और आपका ये आराम से एक दो साल चल जाता है, तो धीरे-धीरे करके क्लीनिंग बास्केट को आप बढ़ाते रहिए। इसके अलावा एक और प्रोडक्ट है जो कि मैं यूज़ करती हूँ थोड़ी सी शाइन के लिए टैप्स पे, ये भी मैंने हार्डवेयर की शॉप से लिया था, पुराने वीडियो में मैंने आपको बताया भी था। ये देखिए इस तरीके से एक छोटा सा ये आता है, हिंदवेयर का शाइन के नाम से आता है। कॉटन के कपड़े में इसको लेके थोड़ा सा और टैप्स पे रगड़ दीजिए तो जो टैप्स की चमक है वो वापस आ जाती है और इसे हर तीसरे चौथे महीने आप यूज़ करते रहिए। तो क्लीनिंग बास्केट के लिए कई सारी चीज़ें धीरे-धीरे आपको बताती जा रही हूँ, तो धीरे-धीरे ही आप इनको ऐड करते जाइए और थोड़ा सा ये सारी चीज़ें अच्छी हैं, इस चीज़ का भरोसा रखिए। तो डीप क्लीनिंग की ये सारी चीज़ें मैंने अप्लाई करी और बाथरूम काफ़ी चमक गया। बहुत ही ज़्यादा गंदा था, थोड़ा धीरे-धीरे और साफ हो जाएगा जहाँ तक फ्लोर टाइल्स की बात है। तो अब आगे बढ़ेंगे थोड़ा डेकोरेशन की तरफ। डेकोरेशन क्या, जो भी ज़रूरी सामान है बाथरूम का उसकी तरफ। तो मैंने अमेज़न से कुछ पोस्टर मंगाए थे, एक्चुअली एक पोस्टर का सेट मंगाया था, ये काफ़ी पहले ही मेरे पास आ गया था। तो एक ड्रिल मशीन से शानू की मदद से टाइल्स में छेद करवा लिए। तो ड्रिल मशीन से आप टाइल्स पे भी छेद कर सकते हैं। घर के लिए एक ज़रूरी चीज़ है, लोकल मार्केट से कोई सस्ती सी ड्रिल मशीन ले लीजिए, काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगी। और पहले जब कभी भी आप कोई भी चीज़ खरीदें जिसको आप नहीं जानते हो तो उस चीज़ का बिल्कुल एक बेसिक मॉडल ही लेना चाहिए। तो ये ड्रिल मशीन मैंने तीन साल पहले ली थी और अब तक बढ़िया चल रही है। इसके अलावा बाथरूम के लिए कुछ और ज़रूरी चीज़ें मुझे खरीदनी थी, इस बाथरूम में ये सारी चीज़ें नहीं थी। तो मैंने एक अच्छी प्लास्टिक का डार्क कलर का सामान लिया ताकि इसमें जो है पानी के धब्बे दिखाई देते रहें और मैं इसको साफ करती रहूं। और इसके अलावा देखिए जो सोप डिस्पेंसर वगैरह होते हैं वो भी ज़रूरी हैं, क्योंकि बच्चों को बाहर से आने के बाद बिल्कुल हाथ धोना है। तो मैंने ये डिस्पेंस जो है सोप डिस्पेंसर लिया और इसमें भर दिया ये लिक्विड। बचे हुए अगर साबुन के टुकड़े हों तो उनको सोख करके रख दीजिए और यूज़ करिए, बहुत वंडरफुल रहते हैं वो भी और बचा हुआ साबुन भी काम में आ जाता है। और देखिए इसमें मैंने सब भर के और एक किचन के पुराना कोस्टर था मेरे पास, ये ये रख दिया। अब ये आ, मैंने एक ली है बाथरूम में सामान लगाने के लिए हैंगिंग शेल्फ, ये प्लास्टिक और स्टील की है। बाथरूम छोटा हो तो हैंगिंग का ही यूज़ करिए, बड़ी अच्छी थी। इस सब इन सब चीज़ों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। काफ़ी सारा सामान इसमें आ जाता है और गिरता नहीं है। और जो मिरर था उसे चेंज नहीं किया, पुराना मिरर था, थोड़ा किनारे पे धब्बे पड़े हुए थे तो एक बेल मैंने इस पे लगा दी आर्टिफिशियल जो है लीव्स की। और इस तरह से थोड़ा सा डेकोरेशन और ज़रूरी सामान मैंने बाथरूम में ऐड कर दिए। आ, बहुत ही अच्छी है, इसको आप ज़रूर देखिएगा एक बार, अगर पसंद आए तो ले लीजिएगा। तो देखिए मेरा बाथरूम थोड़ा सा सज गया, थोड़े से लाइव प्लांट्स भी मैंने यहाँ पे रख दिए और मनी प्लांट तो मैं इसकी विंडो पे अभी रख ही दूंगी जिससे कि ये हमेशा अच्छा रहेगा।
तो देखिए इसके अलावा अब हम इसको मेंटेन कैसे करें, तो एक Daily Cleaning बहुत ज़रूरी होती है। तो Daily Cleaning की भी बास्केट है बाथरूम की, सेपरेट रहती है। इसमें एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ रहता है और उसके साथ मैं यूज़ करती हूँ हार्पिक का ये हाइजीन टॉयलेट रिम ब्लॉक। पुराने वीडियो में भी मैंने शेयर किया था। बाथरूम को हाइजीनिक हमें रखना है तो उसके लिए कुछ चीज़ें हमें डेली लेवल पे करनी है। ये बहुत ही आराम से जो है टॉयलेट सीट पे आप लगा सकते हो और जितनी बार भी फ्लश करोगे उतनी बार जो है इसका यूज़ होता है और इससे एक तो हाइजीनिक वाला जो पॉइंट है वो हो जाता है और थोड़ी सी फ्रेग्रेंस भी रहती है। और वैसे फ्रेग्रेंस के लिए मैं इस तरीके के जो हैंगिंग पाउच आते हैं ना, इनका भी यूज़ करती हूँ बाथरूमों में। सारे बाथरूम्स में ये लटके रहते हैं। अच्छी चीज़ है क्योंकि डेली लेवल पे हम कुछ स्प्रे वगैरह तो नहीं कर पाते हैं खुशबू के लिए। और इसके अलावा बहुत ज़रूरी चीज़ बाथरूम की जो में एक टॉयलेट क्लीनिंग वाइप्स आती हैं, इनको ज़रूर यूज़ करिए। कभी-कभी जल्दी में मैं रहती हूँ तो इस तरह से क्लीन कर देती हूँ क्योंकि बाथरूम एक ऐसा एरिया होता है जिसमें जर्म्स बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इनको यूज़ करिए रेगुलर लेवल पे। और अगर काउंटर टॉप बना हुआ है आपके बाथरूम में तो उसको तो ज़रूर साफ करिए। और ये एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ है और इन चीज़ों की धीरे-धीरे आदत पड़ जाती है। इसके अलावा रेगुलर स्प्रे जो कि डेली लेवल पे करना है, अभी आपको डीआईवाई भी बना के बताऊंगी, इसका यूज़ करिए हार्पिक का। ये एक स्प्रे आता है हार्पिक का और एक ये है स्पॉन्ज क्लॉथ। इससे टाइल्स को डेली जब कभी भी टाइम मिले, जो भी आपका रूटीन हो क्लीनिंग का, बाथरूम का, Daily Cleaning का, उससे इनको रगड़ दीजिए, हमेशा जो है टाइल्स बिल्कुल साफ रहेंगी। इसके अलावा ग्रीन और रेड हार्पिक तो रहता ही है, और जो रेड हार्पिक है ये टाइल्स को क्लीन करने के लिए बहुत ही अच्छा है। और जो, जो ये वॉश बेसिन वगैरह होते हैं ना, इनसे, इससे बहुत अच्छे क्लीन होते हैं। तो इसको भी मैं यूज़ करती हूँ टाइल्स को क्लीन करने के लिए रेगुलर लेवल पे जब कभी भी टाइम मिलता है। और आप ट्राई करिए एक ये ग्रीन हार्पिक टॉयलेट सीट को क्लीन करने के लिए बहुत ही अच्छा है, ऑर्गेनिक है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। तो अब देखिए इस बास्केट में है कुछ डीआईवाईज जो कि मैं बना के रखती हूँ। तो सबसे पहला है Bathroom Cleaner. इसके लिए चाहिए हमें व्हाइट विनेगर, सिरका, खाने वाला सिरका, और चाहिए डिटर्जेंट जिससे कि हम कपड़े वगैरह धोते हैं वो, और लिक्विड हो तो और भी अच्छा है। और इसके साथ चाहिए खाने वाला सोडा जो कि हम यूज़ करते हैं, बेकिंग सोडा। ये इन तीनों को हमें मिक्स करना है। तो एक कप पानी लेंगे और 3 से 4 चम्मच इसमें डाल दीजिए खाने वाला सोडा के, और इसमें ही डालेंगे हम विनेगर। विनेगर डालेंगे करीब आधा कप और इसमें ऐड कर दीजिए 2 से 3 चम्मच डिटर्जेंट और शेक करके इसे तैयार हो गया। अब ये क्लीन करने के लिए टाइल्स वगैरह बहुत अच्छी इससे क्लीन होती हैं डेली लेवल पे। दूसरा है जो फ्लोर की टाइल्स गंदी हो जाती हैं उनको क्लीन करने के लिए रखिए बेकिंग सोडा और कपड़े धोने वाला साबुन यानी डिटर्जेंट, लिक्विड डिटर्जेंट। और तीसरी बहुत ही अच्छी चीज़ है हाइड्रोजन पेरोक्साइड।
दस रुपए में मैं आपको ये मिल जाएगी किसी भी दवाई की शॉप पे। तो तीन चार चम्मच खाने वाले सोडा में मिलाई हाइड्रोजन पेरोक्साइड करीब दो से तीन चम्मच, और इसी में मिला लिया हमने लिक्विड डिटर्जेंट। क्लीन करिएगा टाइल्स को डेली लेवल पे, कहीं भी घर की टाइल्स हो बहुत साफ रहेंगी, खासकर जो टाइल्स के बीच में गंदगी जमा हो जाती है वो इससे बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाती है। तो यूज करिए डेली लेवल पे इन DIY cleaners का। और फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो या थोड़ा सा भी काम के लायक लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। और फिर मिलेंगे एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।
Morning, my all is yours.
तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.
Don't hesitate, just give me your all. Just give me.